हलो एवरीवन वेलकम टू माई यूट्यूब चैनल मम्ता मैस टुटोरियल और आज 11 क्लास में लेक्चर 28 है आज हम नया चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं चैप्टर 15 और उसका नाम है स्टेटिस्टिक्स सांखेगी देखे होता क्या है स्टेटिस्टिक्स में क्या होता है आपके पास जेर सारे आंकड़े दी होते हैं उनसे कुछ ने कुछ आपने रिजर्ट फाइंड आप्ट करना होते हैं चीक है कई मैथर्ड्स होते हैं वह सारे ही किसमें पढ़ते हैं हम स्टेटिस्टिक टॉपिक में दे आउट हो गया सिक्सेवाइब पुर्टी जैसे उसने दस पारियों में घरन बनाे हैं ठीक है साथ में बैस्मेन भी बी है ठीक है उस्ने यह रन बनाए कि फ़ासर जब उसकी बारिया तो निने 46 siis dn- пять तो trze ए यहां रन बनाए हमने इन दोनों ही बैस्मेन एका mean भी निकाला, median भी निकाला और batsman B का mean भी निकाला और median निकाला और यह इस तरह से आए कि दोनों के ही same है mean हम कैसे निकालते थे सब को जोड के जितने number of observation है उतनों से divide कर देना, इन सब का total करके आप यह 10 है, 10 से divide करोगी तो क्या आएगा 53 mean में हम यही करते हैं same batsman B के case में करेंगे सारे ही runs को जोड के कितनी पारियों के थे 10, 10 से जब हम divide करेंगे तो हम 53 हमारा result आएगा, median में हम क्या करते थे median में हम पहले data को ascending order में लिखते थे फिर number of observations देखते थे odd और even के according हम बीच वाला चार्ट लेते थे बीच में एक है तो ठीक है हमारी term median आ जाती और बीच में अगर 2 median आती तो हम दोनों को add करके 2 से divide करते हैं यह सारा basic था mean और median का जो आप छोटी classes में पढ़ चुके है कि mean कैसे निकालते हैं median कैसे निकालते हैं ठीक है batsman A के data को जब मैंने number line पर represent किया तो यह कुछ इस सरह से figure बनी है marks जो marks नहीं जो runs है वो notate किये हैं तो हमें यह figure मिल लिए same batsman B के लिए किया इसके जो run थे इन्हें भी मैंने number line पर show करने के कोशिश की अब आप देखो दोनों में change है कुछ batsman A के जो run है वो उसकी mean और median से mean और median से बहुत दूर है आज पास भी नहीं है 53 तो यहाँ पड़ेगा न देखो बहुत जारा data scattered हुआ पड़ा है जब हम batsman B की बात करते हैं तो यह around 53 है सारा ही data around 53 है तो अब तक हमने क्या पढ़ा हमने पढ़ा measure of central tendency हम वो क्या होती थी हमारी mean median और mode हमने यह पढ़ा था पर यह थी हमारे measure of central tendency पर किसे भी data के बारे में अच्छे से result अगर हम इडीप result लेना है तो यह sufficient नहीं है देखो अभी भी एक चीज और matter करती है वो क्या होती है आपकी variability data vary कितना कर रहा है ठीक है देखें यहाँ पर batsman a का data बहुत vary कर रहा है more variable है और batsman d का data कम vary कर रहा है वो mean और median के आसपास है तो क्या हम कह सकते हैं कि दोनों की performance सेम है ठीक है बेड़ों का mean सेम है तो क्या हम कह सकते हैं कि batsman a और batsman b दोनों की performance सेम है नहीं performance सेम नहीं है कुछ terms है जैसे की measure of इसको क्या बोलते हैं variability का variability को नापने के लिए क्या है हमारे पास measure of dispersion measure of dispersion चीक है यह थे आपके पास क्या measure of central tendency measure of central tendency इसके method मैं रुक्के बताती हूं पहले variability की बात कर रहे थे तो देखो batsman a की performance कैसी है minimum marks किसके क्या है 0 और highest marks क्या है इसके 117 यानि कि इसकी performance क्या है यह 0 से लेकर 117 तक कितने भी रन मना सकता है बहुत difference है कोई fix data ही नहीं है यह 0 पे भी आउट हो सकता है यह 20 पे भी 30 पे अपर 117 पे भी बट batsman b का क्या है batsman b का minimum देखे minimum कितना है इसका 46 और maximum कितना है इसका 60 तो देखे बहुत कम है 48 से लेकर 60 यह अराउंड यह 50 तो लगाता ही लगाता है ठीक है क्यानि कि कुछ और चीज़े matter करती है तो कौँ से term matter करती है mean, median, mode के अलावा variability matter करती है और variable को मापने के हमारे जो methods है उनको हम क्या बोलते है measure of dispersion यह कितने methods होते है जैसे कि measure of central tendency में हम mean निकालते है median निकालते है mode निकालते है वैसे ही measure of dispersion में हम range निकालते है second quartile deviation निकालते है quartile deviation निकालते है third mean deviation निकालते है mean deviation और fourth one हम standard deviation निकालते है standard deviation चीक है अब हम इनका one by one step discuss करेंगे quartile deviation आपके slivers में नहीं है यह higher classes में आता है आप तीन पढ़ेंगे range पढ़ेंगे main deviation पढ़ेंगे और standard deviation पढ़ेंगे range सबसे easy है range क्या है देखिए range is the difference of between maximum and minimum चीक है maximum और minimum का difference क्या कहलाता है आपका range तो जब हम batsman a के range की बात करते है तो maximum किसका है इतना 117 और minimum कितना है इसका 0 तो range क्या जाएगी 117 similarly हम range निकाल सकते है batsman b की इसके highest जो run है उसमें से इसके lowest run को minus कर देना that will be range ठीक है अब हम बढ़ेंगे mean deviation mean deviation का topic एक बहुत युनिक सा topic है देखिए अब हम देखते हैं कि mean deviation हम किस तरह से निकालेंगे examples की help से आप समझे ज़रा इसको अब हम पढ़ने वाले हैं mean deviation हम mean deviation about mean भी निकालेंगे हम mean deviation about median भी निकालेंगे ठीक है उससे पहले हम बात करते हैं कि data हमारे पास क्या है data हमारे पास तीन तरह से आता है first होता है ungrouped data ungrouped data इसमें कोई grouping नहीं होती है data ऐसे लिखा होगा 5,3,9,8,10,5,9,20 something like that आपको just digits दी होंगी वसा से चीक है कोई grouping वगा रहा ही नहीं होती है इस तरह का कोई data दिया जाए वो आपके पास क्या होता है ungrouped data second आता है आपके पास grouped data grouped data grouped data grouped data दो तरह से होता है ठीक है first one आता है grouped data में भी discrete continuous discrete frequency distribution discrete frequency distribution इसमें data आपके पास कैसे दिया होता है grouped तो दिया होता है table तो दिया होती है पर कैसे होती है वो two times इस type का अगर जो data दिया होता है वो क्या होता है discrete होता है और यह frequency इस दी होती है आपके second जो पार्ट है second जो पार्ट है वो क्या होता है इसका continuous frequency distribution distribution यह कौन सा होता है अगेन आपने देखा हुआ है इसमें कैसे data होता है range ही होता है 0 से 10 कोई भी दे देते है इंकम और number of families कुछ भी दे सकते हैं यहां पर thousand में 0 से 10 10 से 20 20 से 30 इस तरह से continuity में 0 से 10 10 से 20 20 से 30 और यहां पर कोई भी दे सकते हैं 2 3 5 इस तरह से जो data होता है वो क्या होता आपका continuous frequency distribution आपने data तीन होता रहें के देख रखी हैं बट यह होते कौन कौन से हैं अगर यह data दिया होता है तो यह हमारे पास क्या है ungroup data अगर इस टाइप की टेबल है अलग-अलग frequencies हैं और अलग-अलग exercise हैं हमारे पास वो क्या होता है discrete frequency distribution और जहां पर continuity होती है जहां पर intervals होते हैं 0 से 10 10 से 20 या फिर interval कुछ भी हो सकते हैं वो आपका किस में count होता है continuous frequency distribution ठीक है अब हम तीनों के लिए ही करेंगे ungroup के लिए discrete frequency distribution के लिए और continuous frequency distribution के लिए हम mean deviation निकाल लेंगे about mean भी और about median भी ठीक है देखिए अब questions कैसे solve करेंगे ungroup data के लिए ठीक है आज बाले lecture में हम क्या निकालेंगे mean deviation ungroup data का about mean और about median भी discrete के लिए और continuous के लिए about mean का अलग lecture और discrete और continuous frequency distribution के लिए median का अलग lecture आएगा ठीक है आज के topic के लिए देखिए हम क्या कर रहे है ungroup data को ले रहे है तो ठीक है फिर हम क्या निकाल रहे है mean deviation निकाल रहे है about the mean भी और about the median भी ठीक है solution देखिए पहले example बन रेते हैं हमारे पास observation क्या दे रखिए है 6, 7, 10, 12, 13, 4, 8 और 12 हमने main deviation किसके निकालना है about the mean तो अनकी पहले में mean निकालना पड़ेगा mean mean को हम किससे denote करते है एक्स के उपर बार ठीक है यह mean का मीन देखिए mean क्या होएगा सबको total कर दे और जितनी observation है उनसे divide कर देते है 6, plus 7, plus 10, plus 12, plus 13, plus 4, plus 8, plus 12 divide by कितनी observation 8 है add कीजे इनको 20 होगे 24, 24 और 13, 37, 37 और 12, 49, 49, 10, 59, 59 और 7, 66, 66 और 6, 72 है इनका total ठीक है upon में 8 तो यह क्या गया आपके पास 9 हमारा median क्या आ गया है 9 यह first step है ठीक है क्या निकालना था हमने about the mean निकालना था तो पहले हमने data का क्या निकाल लिया mean ठीक है अब हम करते है mean deviations यानि कि data की mean से कितनी दूरी है ठीक है, now we will find, we will find x i minus x bar, हर टर्म में से हम mean को minus करेंगे, 6 में से 9 को minus करेंगे, minus 3, 7 में से भी 9 को minus करेंगे, minus 2, 10 में से 9 को minus करेंगे, 1, 12 में से 9 को minus करेंगे, हर टर्म में से हमने mean, mean से distance देखना है, mean से difference देखना है, 13 में से 9 गए, 4, 4 में से 9 गए, minus 5, 8 में से 9 गए, minus 1, और 12 में से 9 गए, 3, चीक है, अब क्या करना है, हमने absolute values लेंगे, absolute values, यानि कि जो हमने x i में से median गटाया है, हर एक x में से median गटाया है, उसका हमने क्या लेला है, modulus, क्या हैंगी यह, sign हट जाएंगे, 3, 2, 1, 3, 4, 5, 1, और 3, अब हम निकाल रहे हैं, mean, deviation, about mean, notation है लिखने की, mean, deviation, about mean, इसका formula क्या होता है, summation, x i minus x bar, i varies from 1 से लेकर n तक, और नीचे क्या होता है, n, चीक है, और फिर यहाँ पर n का मतलब क्या है, number of observations, आप capital N भी लिखलो चाहें, solve करो ज़रा, इन सब का sum, summation है न, इन सब का sum, क्या हैगा, 3, plus 2, plus 1, plus 3, plus 4, plus 5, plus 1, plus 9, divide by n, n यह हैं कितने, 80, इनको solve करो ज़रा, 3 और 1, 4, 4 और 5, 9, 9 और 4, 13, 13 और 3, 16, और 1, 17, 17 और 2, 19, 19 और 3, 22, 22 by 8, divide कर दो इसको, 2 पे, 60, 2.75, यह आपका answer है, चीक है, यह हमने क्या निकाला है, mean, deviation, about, mean, दोबारा देखी कैसे, first of all, हमने question को बहुत ध्यान से पढ़ना है, कि एक तो देखना है कि आपको data कैसा दे रखा है, then हमने main deviation निकालना है, हमने standard deviation निकालना है, निकालना क्या है, ठीक, और वो about किसके, किसके about निकालना है, question क्या था, हमारे पास ungrouped data दे रखा है, और हमें mean deviation निकालना था about mean, हमने data लिखा हमारा, हमें mean निकालना आता है, sum of observations upon number of observation, तो हमारा mean क्या आया, 9, अब mean deviation about mean निकालने का तरीका क्या है, हम क्या निकालते हैं, हर एक observation में से mean को minus करते हैं, ठीक है, then हम उसकी absolute value लेते हैं, absolute value का मतलू plus की है, तो plus में ही रखो, minus की है तो वो plus में हो जाती है, absolute बतलू का मतलू minus कोई बेटर नहीं करता है, ठीक है, इसका मतलब होता है absolute value का वैसे, जब जब x की value positive है, तो mod x की value x ही रहती है, और जब जब x की value minus में है, तो mod x की value minus x होती है, जैसे यह minus 3 है, तो उसकी value minus minus 3 हो जाती है, minus minus plus 3 हो जाती है, इसलिए हम यह sign नहीं लेते हैं, ठीक है, इसका मतलब यह नहीं कि होता ही नहीं है, about mean formula क्या होता है सारे ही जो आपकी absolute values आई है इनका sum divided by number of observation हमने sum किया number of observation से इसको divide किया और हमारा answer क्या आया 2.75 ये आगे आपके पास mean deviation about mean ठीक है अब हम करते हैं mean deviation about median उस question को कैसे करेंगे देखी डाटा हमारे पास यहाँ पे भी ungrouped ही दिया हुआ है second question का solution डाटा लिख लेते हैं 3,9,5,3,12,10,18,4,7,19,21 ungrouped data दिया हुआ है निकालना क्या है mean deviation about the median यानि कि हमें पहले median निकालना पड़ेगा और median निकालने का क्या procedure होता है पहले हम डाटा को किस में लिखते हैं ascending order में लिखते हैं लिखे इस ascending में क्या हैगा 3,then 3,then 4,5,7,9,10,12,18,19,21 एक observation देख लें कितनी है यह 11 थी नीचे भी 11 ही आगी है यानि कि हमसे कोई छुटी नहीं है हमने सारी लिख दी है अब हमने क्या निकालना है median median को हम डिनाट कर रहे है m से median कैसे निकलती है number of observation देखे कितनी है हमारे पास 11 है चिक है odd है तो median क्या आएगा 11 plus 1 by 2 12 by 2 6th term आपकी क्या आएगी median 1 2 3 4 5 6 पीछे से भी देख लो चाहिए 1 2 3 4 5 6 6 term आपकी क्या है median यह हम पहले questions कर चुके है चोटी classes में तो median की value हमारे पास क्या गई है 9 अब तरीका हुए है अब हम क्या निकालेंगे XI-M निकालेंगे पहले हर एक डटा की median से difference 3 में से 9 गई – 6, 3 में से 9 गई – 6, 4 में से 9 गई – 5, 5 में से 9 गई – 4, 7 में से 9 गई minus 2, 9 में से 9 गई, 0, 10 में से 9, 1, 12 में से 9, 3, 18 में से 9, 9, 90 में से 9, 10 और 21 में से 9 जाएंगे तो क्या जाएगा? चीक है, अब वही हमने क्या लेनी हैं? इनकी absolute values लेनी, absolute values क्या बनेंगी? 6, 6, 5, 4, 2, 0, 1, 3, 9, 10 और 12 अब हमने निकालना है, mean deviation about median ये notation रहेगे, mean deviation about median ये पर बही करेंगे, summation formula क्या है? I equal to 1 से लेकर, XI minus M की absolute value divided by N, where N is the number of observation इन सबका sum, 6, plus 6, plus 5, plus 4, plus 2, plus 0, plus 1, plus 3, plus 9, plus 10, plus 12, divided by, कितने थे ये? 11 जोड़िये जरा, 12 और 10 कितने होगे? 22, 22 और 9 कितने होगे? 31, 31 और 3, 34, 35, 37, 37 और 4, 41, 41 और 5, 46, 46 और 6, 52, 52 और 6, 58 total क्या आया है इनका? 58 by 11, divide कर दो, 55 पर, फिर क्या बचेगा? 30, फिर 2 पर, फिर क्या बचेगा? 80, फिर 7 पर, 5.27 एक्रोक्स, ठीक है? लगभग आपका ये आजाएगा ये आगया आपका mean deviation about median, दोबारा देखे हमने क्या क्या? हमारे पास ungrouped data दिया हुआ था, question में क्या था? find the mean deviation about the median, हमने median निकालना था, median हम कैसे निकालते थे? फ़रले data को हम ascending order में लिखते थे, फिर हम बीच की term ढूटते थे, number of observation आपकी odd है या even है, यहाँ पे odd थी, number of observation जब odd होती है, तो उसमें हम एक add कर देते हैं, उसका आधा कर देते हैं, जो answer आता है, वो वाली observation आपका क्या होती है? median, फिर हर एक x i में से हमने median को minus किया, फिर जो हर एक x i में से हमने median को जो minus किया था, उसकी absolute value हमने लिए, फिर formula लगा दिया हमने main deviation about median का, ठीक है? next आपक calculation पार्ट है, यह आप कर लेंगे, आज के lecture में हमने इतना ही करना है, हमने पढ़ा ungrouped data का mean deviation about mean b और median b, hope कि आपको यह topic अच्छे से समझ में आया होगा, description में इंसे related solution लेना ना भूलें, आगे से लेवस करने के लिए channel से जुड़े रहिए, इसे like कीजे, share कीजे, subscribe कीजे, thank you माल शुड़े ले ना जुड़े रहिए, इसे like की हिजे, इसे like कीजे, आपको यह topic अबए बढ़ादे लेए, इसे like कीजे ही आपको का यह जूलें से है ले लेए वाबादे लोग़े लेगाने कि ले में एवश्स करना है, वी एपको यह रह जुड़े उने हैं हैं इसे